नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। श्रीलंका इस समय कर्ज में डूबा हुआ है और इस तरह के तमाम उपाय कर रहा है जिसके चलते उसके पास कुछ पैसे आए। श्रीलंका चीन के अलावा कई वित्तीय एजेंसियों के पास अपना इतना कुछ गिरवी रख चुका है कि अब उसके पास गिरवी रखने के लिए भी कुछ नहीं बचा है। इसलिए अब श्रीलंका की सरकार ने एक फैसला लिया है जिसके तहत एक लाख बंदर चीन को बेचे जाएंगे। माना जा रहा है कि चीन इन बंदरों पर क्लीनिकल परीक्षण करेगा। इस बीच श्रीलंका के इस फैसले का विरोध पर्यावरणविद ही नहीं बल्कि आम जनता भी कर रही है, जिसको देखते हुए श्रीलंका सरकार ने कहा है कि अंतिम निर्णय लेने से पहले सभी पहलुओं पर विचार किया जाएगा। दूसरी ओर चीन का कहना है कि जो डील हो गई वो हो गई, हमें एक लाख बंदर चाहिए। हम आपको बता दें कि श्रीलंका चीन को जो एक लाख बंदर देने जा रहा है वह टॉक मकाक प्रजाति के हैं। इस प्रजाति के बंदर श्रीलंका में ही पाए जाते हैं। साथ ही बंदरों की यह प्रजाति पहले ही लुप्तप्राय प्रजाति के नाते प्रकृति के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संघ यानी IUCN की लाल सूची में है। इसलिए इनके निर्यात की खबर ने पर्यावरणविदों और पशु प्रेमियों के गुस्से को भड़का दिया है। चीन हालांकि कह रहा है कि वह इन एक लाख बंदरों को अपने एक हज़ार चिड़ियाघरों में रखेगा, लेकिन चीन की इस बात पर कोई विश्वास करने को तैयार नहीं है, क्योंकि चीन की प्रयोगशालाओं में तमाम वायरसों के परीक्षण होते रहते हैं। कोरोना वायरस को भी चीन की प्रयोगशाला की पैदाइशी बताया जाता है। देखा जाए तो श्रीलंका में टॉक मकाक प्रजाति के बंदरों की आबादी लगभग तीस लाख है। श्रीलंका का कहना है कि यह बंदर उसकी फसलों को भारी नुकसान पहुंचा रहे हैं और इनकी जनसंख्या को नियंत्रित करने के प्रयास भी विफल रहे हैं, इसलिए उनमें से एक लाख बंदर चीन को देने के प्रस्ताव पर विचार किया जा रहा है। श्रीलंका सरकार का कहना है कि देश में जानवरों के निर्यात के लिए कोई कानून नहीं है, इसलिए इस प्रस्ताव के विरोध का कोई औचित्य नहीं बनता। श्रीलंका सरकार का कहना है कि बंदरों की वजह से हर साल नारियल की फसल बड़ी मात्रा में बर्बाद हो जाती है। श्रीलंका सरकार एक हालिया रिपोर्ट का हवाला भी दे रही है जिसमें बताया गया है कि श्रीलंका में अगर सभी जंगली जानवरों की वजह से हुए नुकसान को एक साथ रखा जाए तो यह सत्तासी दशमलव पाँच मिलियन अमेरिकी डॉलर के बराबर होगा। श्रीलंका सरकार का कहना है कि बंदर सिर्फ फसलों को ही नुकसान नहीं पहुंचाते बल्कि वे घरों में घुस जाते हैं और रसोई से भोजन चुरा लेते हैं, जिसके परिणामस्वरूप निवासियों को कोलंबो के बाहरी इलाकों सहित कुछ क्षेत्रों में हर समय दरवाजे और खिड़कियां बंद रखनी पड़ती हैं। दूसरी ओर सरकार के उलट पर्यावरणविदों का कहना है कि यह कहना घोर अतिशयोक्ति है कि टॉक मकाक बंदरों की आबादी तीन मिलियन है। उन्होंने कहा कि इनकी आबादी दो लाख से अधिक होने की संभावना नहीं है। पर्यावरणविदों का कहना है कि एक लाख बंदर चीन को देने का मतलब है कि बंदरों की आबादी को आधा कर दिया जाएगा। उनका कहना है कि ऐसे में यह प्रकृति और पर्यावरण के लिए हानिकारक हो सकता है। बहरहाल देखना होगा कि श्रीलंका सरकार का अंतिम फैसला क्या होता है, लेकिन इस तरह की भी रिपोर्टें हैं कि चीन में इन बंदरों की बेसब्री से प्रतीक्षा हो रही है ताकि प्रयोगशालाओं में इनके पहुंचने पर चीनी वैज्ञानिकों को तमाम प्रयोग करने में सहूलियत हो सके। हम आपको यह भी बताते हैं कि श्रीलंका चीनी कर्ज जाल में तो फंसा हुआ ही है, साथ ही वह ड्रैगन से और भी आर्थिक मदद ले रहा है, इसलिए बंदरों को सौंपने के प्रस्ताव से उसका मना कर पाना मुश्किल लग रहा है।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।